मॉर्निंग। एक नई वैकेंसी आई है ssc की तरफ से। एलिजिबिलिटी होगी उसकी agriculture, horticulture, forestry, zoology, wild life, even botany, botany भी है इसमें, ठीक है। तो हम लोग चर्चा करेंगे इस वैकेंसी के बारे में। Let's so let's start. पहली वैकेंसी जो हम लोग देख सकते हैं वो है डेप्यूटी रेंजर की, ठीक है। डेप्यूटी रेंजर, इसमें एलिजिबिलिटी है टेन प्लस टू। ये ग्रुप सी लेवल फोर की पोस्ट है। अप्रॉक्सीमेटली आपको पैंतीस हज़ार रुपये तक आप एक्सपेक्ट कर सकते हो इसमें। पर इसमें प्रॉब्लम क्या है ना कि वैकेंसी सिर्फ एक ही है, ठीक है। एज लिमिट, और वो भी सिर्फ एससी के लिए है एक। एज लिमिट जो है इसका अठारह से सत्ताईस साल का है। एलिजिबिलिटी टेन प्लस टू कोई भी भर सकता है, ठीक है। इसमें कोई बॉटनी, बीएससी ऐसा कोई ज़रूरत नहीं है। एलिजिबिलिटी टेन प्लस टू रखा गया है। नेक्स्ट वैकेंसी की बात करें, नेक्स्ट वैकेंसी है आपको टेक्निकल असिस्टेंट की। टेक्निकल असिस्टेंट वाइल्ड लाइफ में इसका आपको एलिजिबिलिटी है BSc zoology, wild life, biology, ठीक है। और एक चीज़ है आप देख सकते हो, वन ईयर प्रायर एक्सपीरियंस चाहिए, one year experience in data collection, ठीक है। ये पहला एलिजिबिलिटी है, ये आपको दूसरा एलिजिबिलिटी है, वन ईयर एक्सपीरियंस आपको डाटा कलेक्शन में चाहिए। एज लिमिट्स की बात करें तो अट्ठारह से तीस साल, और ये ग्रुप बी लेवल सिक्स की जॉब है, मतलब आप इसमें फिफ्टी फाइव थाउजेंड तक आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सैलरी काफ़ी अच्छी है। और अगर वैकेंसी की बात करें तो इसमें भी एक वैकेंसी है, सिर्फ सिंगल वैकेंसी है, सिंगल एक वैकेंसी है, और वो भी अनरिजर्व के लिए है। तो जो अनरिजर्व स्टूडेंट है या रिजर्वेशन वाले स्टूडेंट है, कोई भी भर सकते हैं इसको। अब नेक्स्ट वैकेंसी, नेक्स्ट है सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट की। Senior technical assistant soil conservation department में, ठीक है। इसका डिपार्टमेंट है department of agriculture and farming welfare, है ना, agriculture and farming welfare department है। ये लेवल सेवन की जॉब है। यहाँ आपको सैलरी सिक्सटी के तक मिल जाएगी, सिक्सटी थाउजेंड तक सैलरी मिल जाएगी। टोटल वैकेंसी इसमें दो है अनरिजर्व्ड लोगों के लिए। एज लिमिट अट्ठारह से तीस। अब यहाँ पे हम लोग विस्तार से देखेंगे कि इसकी एलिजिबिलिटी क्या है। वेट, हम लोग एलिजिबिलिटी की बात करेंगे तो एलिजिबिलिटी है master degree in agronomy, agriculture with agronomy as a subject, और agriculture chemistry, soil science, agriculture extension, agriculture economics, agriculture botany, agriculture engineering, BSc agriculture किए हुए हैं वो भी आप एलिजिबल हैं। इसके साथ थ्री ईयर एक्सपीरियंस चाहिए, three year experience in field of soil and water conservation, rain fed system, problem land reclamation, agro forestry. Three year का एक्सपीरियंस भी इसमें आपको चाहिए, है ना।
नेक्स्ट हम लोग देखेंगे वाइल्ड लाइफ इंस्पेक्टर की पोस्ट है। कौन सी पोस्ट है? वाइल्ड लाइफ इंस्पेक्टर की। वाइल्ड लाइफ इंस्पेक्टर की पोस्ट लेवल सिक्स की है। इसमें आपको बीएससी इन साइंस चाहिए, जिसमें जूलॉजी आप अपने सेमेस्टर में पढ़े होंगे, zoology as a as a one subject आप पढ़ाई किए होंगे। ग्रुप बी की जॉब है, वैकेंसी इसमें जनरल में कोई भी वैकेंसी नहीं है, सिर्फ एक वैकेंसी ओबीसी की है, एक वैकेंसी एसटी की है। ये आपका डिपार्टमेंट है wild wild crime control bureau, wild crime control bureau department है, ठीक है, वाइल्ड क्राइम कंट्रोल ब्यूरो। और इसमें आप इसका एलिजिबिलिटी आप बहुत ध्यान से आपको पढ़ना होगा, तो आप देखोगे कि एलिजिबिलिटी है, wait, bachelor degree in science with zoology as a subject from recognised university. और एक सेकंड एलिजिबिलिटी है diploma certificate in wild life management, मतलब बीएससी जूलॉजी एलिजिबल होंगे अगर उनका जो सेमेस्टर का सब्जेक्ट है उसके अंदर आपको एक बीएससी में जूलॉजी अगर आपका सब्जेक्ट है, ठीक है, तो आप एलिजिबल होंगे इसके लिए। वाइल्ड लाइफ इंस्पेक्टर काफ़ी अच्छी पोस्ट है, लेवल सिक्स की पोस्ट है। नेक्स्ट है बॉटनिकल असिस्टेंट। बॉटनिकल असिस्टेंट आपको ये बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया इसका डिपार्टमेंट इलाहाबाद में है। इसकी एलिजिबिलिटी एमएससी है, ये बीएससी को एलिजिबल नहीं कर रहे हैं, बीएससी इज़ नॉट एलिजिबल, ठीक है। एमएससी है, MSc in botany, agriculture, horticulture, forestry, even forestry भी एलिजिबल है, बहुत कम जगह फॉरेस्ट्री एलिजिबल होते हैं। वैकेंसी तीन है इसमें, दो unreserved, one OBC. Age limit, age limit अठारह से तीस। Group B non gazetted post है, लेवल सिक्स की पोस्ट है, सैलरी फिफ्टी फाइव के तक। तो ये रही आपकी आ, पूरी वैकेंसी की जानकारी। अब इसके एग्ज़ाम पैटर्न की बात कर लेते हैं। एग्ज़ाम पैटर्न जो है वो आपको पूरा एसएससी बेस्ड का होता है। एसएससी बेस्ड के एग्ज़ाम पैटर्न में चार होते हैं, मैथ्स आते हैं, ठीक है, रीजनिंग आते हैं, है ना, जीके आते हैं, और एक आता है आपको मैथ्स, रीजनिंग, जीके और इंग्लिश, ठीक है। ये नॉर्मल जो एसएससी का एग्ज़ाम होता है ना, एसएससी का प्रीलिम्स जो आप अगर नहीं भी दिए होंगे तो आप बस पता कर लोगे तो आपको समझ आ जाएगा कि इसमें मैथ्स, रीजनिंग, जीके और इंग्लिश चार पेपर होते हैं। पच्चीस पच्चीस क्वेश्चंस रहेंगे इसमें, ठीक है, पच्चीस पच्चीस क्वेश्चंस रहेंगे और आपको ये सॉल्व करना होगा। इसमें आपको कोई भी एग्ज़ाम, ये जो है कोई भी आपका ऐसा नहीं है कि इसमें एग्रीकल्चर पूछा जाएगा या हॉर्टिकल्चर पूछा जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। एग्ज़ाम जो है वो सब के लिए सेम ही रहेंगे। तो you can prepare for it, क्योंकि क्वेश्चंस आपको बहुत जनरल रहेंगे और जो पोस्ट है वो बहुत ज़बरदस्त पोस्ट है। मतलब आपका फ्यूचर जो है काफ़ी अच्छा हो जाएगा अगर आपको इसमें जॉब मिल गई तो। सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है, it's a job of central government, तो आप समझ सकते हैं कि ये जॉब बहुत अच्छा है। Thank you.